मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. झारखंड और नवी मुंबई ATS को मिली है बड़ी कामयाबी। 2015 से फरार आरोपी अमन श्रीवास्तव को गिरफ्तार किया गया है और ठाणे कोर्ट में इसे पेश किया गया। कोर्ट ने 5 दिन के ट्रांजिट रिमांड पर इसे भेज दिया है। झारखंड का शातिर आरोपी अमन कुमार श्रीवास्तव उर्फ रोहन विनोद कुमार उम्र 31 साल, जिस पर हत्या, किडनैपिंग, अपहरण और एक्सटॉर्शन यानी कि फिरौती जैसे गंभीर मुकदमे झारखंड और बिहार में अलग-अलग पुलिस थानों में दर्ज है, जिसकी संख्या कुल 40 बताई जा रही है। उसी शातिर आरोपी को नवी मुंबई के वाशी रेलवे स्टेशन से ATS ने गिरफ्तार किया है, जो 2015 से फरार चल रहा था, जिसे पकड़ने के लिए झारखंड पुलिस जमीन आसमान एक किए हुए थी, जो पिछले 9 साल से पुलिस के साथ आंख मिचौली खेल रहा था, पर अब जाकर महाराष्ट्र के नवी मुंबई के वाशी में आरोपी को पकड़ा जा सका है। यूं कहना गलत नहीं होगा कि ठाणे और झारखंड ATS को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। पकड़े गए आरोपी को थाने के सेक्शन कोर्ट में समक्ष हाजिर किया गया। जानकारी मिली है कि आरोपी बिहार के पड़ोसी राज्य झारखंड का रहने वाला बताया जा रहा है, जिसकी तलाश बिहार और झारखंड की पुलिस एक लंबे अरसे से कर रही थी, पर अब आरोपी ATS के जाल में फंस गया है। अब देखना यह होगा कि जांच में क्या खुलासा होता है या उसे झारखंड या बिहार पुलिस को सौंप दिया जाता है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जिससे फिरौती वसूलना होता था उसे मुंबई से कॉल करता था, पर यह इस बार इसका दांव फेल हो गया और वह ATS के मेहमान बन गया है।